Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. Dear friends, आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूँ। इस चैनल की शुरुआत एक्चुअल में chemistry डाउट सॉल्विंग से शुरू हुई थी। स्टूडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था, ऑथेंटिक आंसर नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करनी थी। तो एक एक कॉन्सेप्ट लेके कि ऑथेंटिक नॉलेज देनी है और मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करानी है, इस कॉन्सेप्ट के साथ इस चैनल की शुरुआत हुई थी। बाद में स्टूडेंट की डिमांड आने लगी कि सर ये वीडियो वो वीडियो, तो फिर डिफरेंट डोमेन के और डिफरेंट सब्जेक्ट के कई सारे वीडियो को इसमें अपलोड किया गया, जो कि क्लास फिफ्थ से स्टार्ट हैं। आप इसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तमाम वीडियो हिंदी मीडियम के हों, चाहे वो english मीडियम के हों और आ, किसी भी लेवल के हों, लगभग सारे लेवल के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी तक लगभग 1800 प्लस यानी 1800 प्लस वीडियो जो है वो इस चैनल पर अपलोड किए जा चुके हुए हैं, जो कि डिफरेंट डोमेन के हैं। आप एक बार प्लेलिस्ट सर्च करेंगे, I hope कि आपके काम के वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे। आपका प्यार लगातार मुझे मिल रहा है और ये आगे भी मिलते रहना चाहिए, क्योंकि ये मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अभी के डेटा के हिसाब से, आज के डेटा के हिसाब से अगर मैं देखूं तो लगभग 75% व्यूअर्स जो हैं वो इस चैनल के नॉन सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। केवल 25% व्यूअर्स ने ही सब्सक्राइब किया हुआ है इस चैनल को। तो भाई सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और अगर आपका कोई भी कमेंट्स है, कोई सजेशन है, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्लीज़ इसको करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट्स करते रहिए। आप भी मोटिवेटेड रहिए और मुझे भी मोटिवेटेड करते रहिए। बस यही आशा के साथ वीडियो शुरू करते हैं। Dear Students, आज हम जो बात करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर बात करने वाले हैं। कई सारे स्टूडेंट को ये डाउट रहता है कि सर वाइवा जो होगा वो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में कैसे देंगे और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में चार्ट जो है वो कैसे बनाएं। और ये मैंने बताया भी है कि चार्ट जो है वो ज़्यादातर आप अपने सिलेबस के हिसाब से ही बनाएं और NCERT book जो है उसमें जो डायग्राम दिए गए हैं उनको आप बनाएं। लेकिन फिर भी जो है वो स्टूडेंट के मन में डाउट रहता है कि सर चार्ट समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा बनाएं और उस पर वाइवा कैसे तैयार करें। तो यहाँ पर मैं आपको एक पूरी गाइडलाइन दे रहा हूँ, पूरी बात बता रहा हूँ कि कैसे कौन-कौन से आप चार्ट बनाएंगे। अभी मैं NCERT book जो है ओपन करूँगा और उसमें जो जो इम्पोर्टेंट चार्ट हैं, जो जो ज़्यादातर स्टूडेंट बनाते हैं और उन पे क्या-क्या वाइवा में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो लगभग संभावित क्वेश्चन जो है वो मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा कि क्या-क्या क्वेश्चन इस पर बन सकते हैं और आप उनको तैयार कैसे करेंगे। वो सारे क्वेश्चन और उनके आंसर जो है वो मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा, जिससे कि आप बढ़िया से उसको तैयार कर लें।
देखिए, वाइवा में जब आप प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देते हैं तो वाइवा में क्वेश्चन क्या करना है ये एग्जामिनर के मूड पर डिपेंड करता है। बट स्टूडेंट एक काम ये करता है कि एग्जामिनर को डाइवर्ट करने के लिए कि उसका, भाई देखिए chemistry अगर आप देखें तो chemistry जो है वो एक वास्ट सब्जेक्ट, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और ज़्यादातर स्टूडेंट जो हैं वो क्या पूरे सब्जेक्ट की तैयारी भी अच्छे से नहीं करते हैं। तो वो ये चाहते हैं कि कि हमारे नंबर जो हैं वो बढ़िया आ जाएं या एग्ज़ामिनर जो है वो हमसे खुश हो जाए। तो उसके लिए वो एक चार्ट तैयार कर लेते हैं, एक चार्ट बना लेते हैं, जिससे कि उस चार्ट पर वो ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो तैयार कर लेते हैं और सोचते हैं कि भाई एग्ज़ामिनर जो है वो इनसे क्वेश्चन पूछ के और उन्हें मार्क्स अच्छे दे देगा। हालांकि होता भी यही है कि जब अगर आप चार्ट ओपन करते हैं एग्ज़ामिनर के सामने तो एग्ज़ामिनर उससे क्वेश्चन पूछना शुरू करता है और अगर आप क्वेश्चन के आंसर बढ़िया से बता देते हैं तो फिर आपको नंबर भी अच्छे मिलते हैं। एग्ज़ामिनर समझता है कि भाई हाँ ठीक है, स्टूडेंट ने पढ़ाई की है। तो मैं यहाँ पर कोशिश करूँगा कि मैं जो भी आपको डायग्राम बता रहा हूँ उस पर जितने पॉसिबल क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं वो भी मैं आपको बताऊँ, ठीक है ना, और आप बढ़िया से तैयारी करें। तो चलिए हम देखते हैं एनसीईआरटी को और फिर बताते हैं कि कौन-कौन से डायग्राम आप बना सकते हैं। अब ये देखिए, सबसे पहले हमने विद्युत रसायन से जो है वो ये डायग्राम को सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें आप देख रहे हो कि विद्युत रासायनिक सेल जो है वो आपके सामने दिखाया गया है। अब ये जो विद्युत रासायनिक सेल है इसके बारे में क्वेश्चन क्या-क्या बनते हैं, इसके डायग्राम को आप पहले देख लेंगे। सबसे पहले तो देखिए एनसीईआरटी जो है वो आपको जो भी डायग्राम आप बनाएं उससे रिलेटेड एनसीईआरटी में जो भी मैटर दिया है उसको आप बढ़िया से तैयार कर लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि इस प्रकार की युक्ति को गैल्वेनिक सेल या विद्युत वोल्टेइक सेल भी कहते हैं, सॉरी गैल्वेनिक सेल या वोल्टेइक सेल भी कहते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसको ध्यान रखें कि इसको हम गैल्वेनिक सेल और वोल्टेइक सेल कहते हैं। दूसरा यहाँ पर विद्युत रासायनिक सेल का मतलब आपसे पूछा जाता है कि भाई विद्युत रासायनिक सेल का मतलब क्या होता है। तो देखिए कोई भी सेल जो कि क्या करता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। कोई भी सेल जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है हम उसको विद्युत रासायनिक सेल कहते हैं। और इससे उल्टा जो होता है वो होता है विद्युत अपघटनी सेल। इससे उल्टा जो होता है वो होता है विद्युत अपघटनी सेल, ठीक है ना। अपघटनी सेल वो क्या करता है कि विद्युत को अपघटन करता है, विद्युत का अपघटन करता है, यानी कि ये क्या करता है कि विद्युत ऊर्जा को, ये विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भाई एक बात बताओ कि विद्युत अपघटनी सेल और विद्युत रासायनिक सेल में क्या अंतर होता है।
तो आप बोलोगे सर विद्युत अपघटनी सेल का मतलब विद्युत का अपघटन करना, यानी ये क्या करता है कि विद्युत जो है उसका अपघटन कर देता है, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। जबकि अगर हम विद्युत रासायनिक सेल की बात करते हैं तो विद्युत रासायनिक सेल क्या करता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो देखिए पहला तो ये हो जाएगा। अब दूसरा आपसे कहेगा कि ये सेल में आपने क्या-क्या बनाया हुआ है, ये ज़रा बताइए कि इस सेल में क्या-क्या बना हुआ है। तो देखिए सेल आपके सामने आपको दिखाई दे रहा है। इस सेल में अगर आप देखेंगे तो इस सेल में जो है वो दो बीकर हैं। इस सेल में क्या है, दो बीकर हैं, एक बीकर ये है, दूसरा बीकर ये है, और दोनों बीकर को लवण सेतु से जोड़ दिया गया है। आप कहेंगे सर दोनों बीकर को लवण सेतु से जोड़ दिया गया है। एक बीकर में जिंक लवण का विलयन लिया गया है, तो कहेगा कौन सा विलयन है, तो आप कहोगे sir Z N S O four का विलयन है, जिंक सल्फेट का विलयन होता है। दूसरे में कॉपर लवण का विलयन लिया गया है और ये जो होता है वो सी यू एस ओ फोर का विलयन है, जो कि ब्लू कलर का विलयन होता है। अब इसके बाद यहाँ पर इसको जो है वो कनेक्ट कर दिया गया है, ये एक्सटर्नल सर्किट जो है वो बना दिया गया है। यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये बाहरी जो है वो सर्किट कंप्लीट कर दिया गया है। जो आंतरिक सर्किट जो होता है, आंतरिक सर्किट जो होता है वो एक्चुअल में लवण सेतु से किया जाता है। जो आंतरिक सर्किट होता है वो लवण सेतु के द्वारा जो है वो कंप्लीट किया जाता है, ठीक है ना। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे कि लवण सेतु का उपयोग जो होता है वो आंतरिक सर्किट को कंप्लीट करने के लिए किया जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट बना रहता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन लवण सेतु से आ जाता है कि भाई लवण सेतु को लवण सेतु क्यों कहते हैं। एक्चुअल में ये कांच की नली होती है। ये किसकी नली होती है, कांच की नली होती है, ठीक है ना। और ये कांच की नली होती है और इसमें क्या करते हैं, लवण को भर देते हैं। अब लवण में जो होता है वो क्या करते हैं, जिलेटिन का पेस्ट भरते हैं। लवण में जिलेटिन का पेस्ट एक लेते हैं, वो भरते हैं, जिलेटिन का पेस्ट भर देते हैं। और साथ ही साथ इसमें जो होता है वो के एन ओ थ्री है या फिर N H four C L है और या फिर N H four N O three भर दिया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो होता है वो के एन ओ थ्री है, N H four C L है, N H four N O three है और के सी एल भी यहाँ पर भरा जाता है। तो के सी एल को भी यहाँ पर क्या करते हैं, भर देते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से यहाँ पर जो होता है वो लवण का उपयोग जो है वो किया जाता है और ये सॉल्ट में भर देते हैं। अब ये करते क्या हैं, करते यहाँ पर ये हैं कि जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि Zn जो है, देखिए ऊपर रिएक्शन अगर आप देखेंगे तो इस रिएक्शन में आपको दिखाई दे रहा है कि Zn जो है, Zn जो है, Zn zinc जो है वो चेंज हो रहा है Zn प्लस टू में, और कॉपर क्यूप्रिक आयन जो होंगे वो किसमें चेंज हो रहा है, कॉपर में चेंज हो रहा है। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो क्यूप्रिक आयन थे, जो सी यू एस ओ फोर में कौन से आयन होंगे, क्यूप्रिक आयन होंगे। ये क्यूप्रिक आयन जो होंगे वो क्या करेंगे, वो इसके ऊपर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे। धातु के ऊपर जो होगा वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे, किसके फॉर्म में, सी यू के फॉर्म में। यानी इस मेटल रॉड का आकार जो होगा वो बड़ा होना शुरू हो जाएगा, ये चौड़ी होनी शुरू हो जाएगी।
और यहाँ से क्या होगा, यहाँ से जिंक आयन जो होंगे, यहाँ पे जेड एन रॉड है तो जेड एन रॉड जो होगी वो क्या करेगी, जिंक आयन के फॉर्म में आ जाएगी। इसका मतलब है कि ये जेड एन रॉड टूटना शुरू हो जाएगी, ये कोरोड होना शुरू हो जाएगी, ये पतली होनी शुरू हो जाएगी और कॉपर की रॉड जो है वो कॉपर के जुड़ने की वजह से कैसी मोटी होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये, अब यहाँ पर आप करंट क्या देख रहे हो, करंट आप देख रहे हो कि यहाँ पे विद्युत धारा जो है वो इधर से इधर की तरफ भर रही है। अब इधर से इधर है क्या, तो ये कॉपर का जो होता है वो होता है क्या, कैथोड, ठीक है, और जिंक का क्या होता है, एनोड होता है। अब आप कहोगे कि सर जिंक का एनोड होता है, कॉपर का कैथोड होता है, तो दूसरा ही क्वेश्चन बनेगा कि एनोड पे क्या होता है और कौन सी अभिक्रिया होती है। तो आप यहाँ पर देख भी रहे हो कि जेड एन जो है वो जेड एन टू प्लस में बदल रहा है। तो अगर जेड एन जो है वो जेड एन टू प्लस में बदल रहा है तो क्या इसका हो रहा है ऑक्सीकरण, क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। इसका मतलब आपको समझ में आ गया क्या कि जो कॉपर जो एनोड होता है उस पर क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। वैसे भी एनोड हम उस इलेक्ट्रोड को कहते हैं जिस पे क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। एनोड आप उस इलेक्ट्रोड को कहते हो जिस पे क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। इसके बाद आप इसे एक क्वेश्चन पूछेगा कि भाई कैथोड क्या होता है, तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हो, यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि कैथोड जो है किसका बना है, कॉपर का, और कॉपर में सी यू प्लस टू से सी यू में बदल रहा है। तो अगर ये सी यू टू प्लस से बदल रहा है, किसमें, सी यू में बदल रहा है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि इस पर क्या हो रहा है, अपचयन होता है। यानी कि आप बोलोगे कि सर कैथोड जो होता है उस पर क्या होता है, अपचयन होता है, और जबकि एनोड पर जो होता है वो क्या, ऑक्सीकरण होता है, ठीक है ना। इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए इन्होंने ये भी दिया हुआ है कि इसका विद्युतीय विभव जो होता है, इसके विद्युतीय विभव का मान 1.1 वोल्ट जो होता है वो होता है, ठीक है ना। और यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि अगर आप यहाँ पर जो है वो सॉल्ट लवण ब्रिज का उपयोग नहीं करेंगे, लवण सेतु का उपयोग नहीं करेंगे, तो अभिक्रिया थोड़े टाइम के बाद जो होगी वो क्या होती है, रुक जाती है, ठीक है ना। और उसमें विद्युत धारा जो होती है वो प्रवाहित नहीं होती है। तो इसलिए यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर जो होता है वो लवण सेतु का उपयोग किया जाता है। लवण सेतु जो होता है वो आंतरिक जो है, आंतरिक सर्किट को जो होता है वो कंप्लीट करता है। तो इस तरह के ये क्वेश्चन जो होंगे वो बनते हैं। यहाँ पर आपसे ये अभिक्रिया जो है, ये अभिक्रिया भी पूछ सकता है कि इस सेल की अभिक्रिया एक पेपर पे लिख के आप दिखाइए कि इस सेल की अभिक्रिया क्या होगी। तो आप यहाँ पर इस सेल की अभिक्रिया को लिख के दिखा सकते हैं, ठीक है ना। नीचे लिखा हुआ है डेनियल सेल, जिसमें जिंक एंड कॉपर इलेक्ट्रोड अपने अपने लवण में निमज्ज है। निमज्ज का मतलब डूबे हुए हैं। तो यहाँ पर आप एक बात ये देख सकते हैं कि ये जो है वो ये आधा सेल है और ये वाला भी कैसा आधा सेल है, ठीक है ना। और इन दोनों सेल में, में सेल किसको कहते हैं हम? सेल हम किसी भी उस उपकरण को कह देते हैं जिसमें कि एक धातु की रॉड जो होती है वो विलयन में डूबी हुई होती है। अब ज़्यादातर ये विद्युत अपघट्य जो होता है वो इसी धातु का होता है और ये अलग धातु का भी हो सकता है, ठीक है ना। तो लगभग संभावित प्रश्न जो हैं वो इतने हैं और बाकी फिर एग्जामिनर अपने हिसाब से पूछ सकता है, तो ये आप इसको तैयार कर लीजिए। देखिए दूसरा डायग्राम आप इसी चैप्टर में जो है वो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का बना सकते हैं। आप ये देख रहे हैं कि ये मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का डायग्राम दिखाया गया है और ये डायग्राम आप बना के इसको तैयार कर सकते हैं। देखिए थ्योरी से रिलेटेड ही आपको जो है वो अपने सिलेबस से रिलेटेड और थ्योरी से रिलेटेड ही आपको डायग्राम बनाने हैं और उसी को तैयार करके बढ़िया से जाना है। अब मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पे क्या-क्या आंसर क्वेश्चन बन सकते हैं, वो क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपसे पूछेगा भाई कि ये आपने क्या बनाया है, तो आप ये बोलोगे कि सर ये हमने मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बनाया हुआ है, ठीक है। कहेगा इसमें क्या क्या है, तो आप ये कहेंगे कि सर ये कि ये बीकर है और इस बीकर में हमने one molar H plus ion लिया हुआ है, यानी हमने क्या किया है कि वन मोलर यानी वन मोल मोलर जो है वो एच सी एल का विलयन लिया हुआ है, ठीक है ना, वन मोलर एच सी एल का विलयन लिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो होता है वो प्लेटिनम ब्लैक होता है, ये जो होता है वो क्या होता है, प्लेटिनम ब्लैक होता है। प्लेटिनम ब्लैक जो होता है वो पूछेगा कि भाई प्लेटिनम ब्लैक का काम क्या होता है, तो प्लेटिनम ब्लैक जो होता है वो अच्छा अवशोषक, अच्छा अवशोषक तथा, तथा अच्छा उत्सर्जक होता है किसका, हाइड्रोजन का, किसका, हाइड्रोजन गैस का। तो हाइड्रोजन गैस का अच्छा अवशोषक होता है और साथ में ये अच्छा उत्सर्जक होता है। इसकी सतह पे जो है वो हाइड्रोजन गैस जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है, अधिशोषित हो जाती है और बाद में जब ज़रूरत होती है तो हाइड्रोजन गैस यहाँ से निकल भी जाती है। तो ये अच्छा अवशोषक भी होता है, बल्कि अधिशोषक कहना चाहिए, अवशोषक की जगह अधिशोषक कहना चाहिए, अच्छा अधिशोषक होता है और साथ ही साथ जो होता है ये अच्छा जो होता है वो उत्सर्जक भी होता है, ठीक है ना। अधि का मतलब होता है कि जब सतह पर कोई भी चीज़ जो होती है वो अवशोषित होती है तो वो अधिशोषित कहलाती है, ठीक है ना। ये हो गया। अब यहाँ पर आप और क्या देख रहे हो, तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि एक ये कांच की छड़ है, ये जो है वो कांच की नली है और यहाँ से जो होता है वो हाइड्रोजन गैस जो होती है वो रिलीज होती है। बात समझ में आई ना, इसमें ये लगा हुआ हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। तो जब ये रिलीज होती है तो कितने टेम्परेचर प्रेशर पे आती है, तो ये प्रेशर पे जो आती है वो वन एटमॉस्फेयर या वन बार के प्रेशर के साथ जो होती है, दाव के साथ ये बाहर की तरफ आती है। बात समझ में आई ना। अब इसी को, इसका जो होता है वो चाहे हम मानक अपचयन विभव लें, इसका चाहे हाइड्रोजन का हम चाहे मानक अपचयन विभव लें और और चाहे हम इसका मानक ऑक्सीकरण विभव लें, चाहे हम इसका मानक अपचयन विभव लें, चाहे मानक ऑक्सीकरण विभव लें, दोनों का मान जो होता है वो जीरो आता है। इसका मतलब है कि चाहे हम इसको कैथोड की तरह प्रयोग करें और चाहे हम इसको एनोड की तरह प्रयोग करें, दोनों ही केस में हम इसका मान जो होता है वो क्या करते हैं, जीरो रख देते हैं। बात समझ में आई ना? जीरो वोल्ट जो होता है वो इसका मान आता है। अब यहाँ पर देखिए एक ये सूत्र दिया हुआ, ई सेल बराबर E naught right, E naught cell बराबर E naught right minus E naught left. मतलब कि जो इलेक्ट्रोड आपने लगाया है, जैसे दो इलेक्ट्रोड यहाँ पर हैं, तो ये वाला इलेक्ट्रोड जो है वो कौन सा है, लेफ्ट है, और ये वाला इलेक्ट्रोड जो होता है वो कौन सा, राइट है। तो राइट में इलेक्ट्रोड कौन सा है, कैथोड है, और लेफ्ट में इलेक्ट्रोड कौन सा है, एनोड है। तो इसको आप कैथोड माइनस एनोड भी पढ़ते हैं। तो ई नॉट सेल बराबर जो होता है E naught cathode minus E naught anode, ठीक है ना। तो ये भी आप इसको यहाँ पर पढ़ते हैं। ये ई नॉट सेल निकालने के लिए भी होता है और ई सेल निकालने के लिए भी होता है। आप ई सेल बराबर जो होता है लिखते हैं ई सेल कैथोड और माइनस, थोड़ा सही कर दूँ, E cell cathode minus E cell anode, ठीक है ना। स्टैंडर्ड कंडीशन ले लेंगे तो नॉट लगा देते हैं तो ई नॉट सेल हो जाएगा वो, ठीक है ना। तो यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि देखिए मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव का मान जो होता है वो क्या होता है, शून्य होता है। यानी कि अगर आप इसको एनोड की तरह यूज कर रहे हैं तो एनोड की तरह यूज करने पर आपने इसका मान जो है वो कितना रख दिया, शून्य रख दिया। और जब आपने शून्य रख दिया तो अब आप यहाँ पर देखो कि ई सेल बराबर क्या होगा, ई कैथोड के बराबर हो गया। तो ई सेल जो होगा वो यहाँ पर क्या होता है, ई कैथोड के बराबर हो जाता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें, एक ये हमने सेल बना दिया है। अब ये सेल जो है, ये देखिए ये, ये वाला हिस्सा जो होता है वो एनोड होता है। ये हमारे पास क्या सॉल्ट ब्रिज है। ये जो दो लाइनें दिखाई जाती हैं वो किसकी दिखाई जाती है, लवण सेतु की। किसकी दिखाई जाती है, लवण सेतु की। तो ये लवण सेतु है। इसके इधर साइड जो है एनोड होता है, इधर साइड क्या होता है, कैथोड होता है। तो अब आपको एक बात ये समझ में आ रही है कि यहाँ पर ये वाला हिस्सा जो है वो क्या बताता है, एनोड को बताता है, और ये वाला हिस्सा जो होता है वो क्या बताता है, कैथोड को बताता है, और ये जो है वो क्या है, सॉल्ट ब्रिज है। बात समझ में आई ना। तो इस तरह से आप वो कोई भी, आपको कोई भी अभिक्रिया लिखकर भी वो बता सकते हैं कि मान लीजिए कि आपने हाइड्रोजन का जो है वो एनोड बनाया है और कॉपर का कैथोड बनाया है, तो अभिक्रिया कैसे क्या होगी या आप सेल को कैसे दिखाएंगे, ठीक है ना। तो आपसे कह रहा है कि भाई हाइड्रोजन का क्या बना दिया, एनोड। तो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीकरण। एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीकरण। इसका मतलब ये हो जाएगा कि हाइड्रोजन गैस जो होगी वो ऑक्सीकरण यानी H plus ion बना देगी। बात समझ में आई ना। दूसरा कैथोड जो है वो किसका बनाया है, कॉपर का। कॉपर का कैथोड बना दिया, ठीक है ना। यहाँ पर आप टू भी कर सकते हो, अगर आप टू करोगे तो टू, टू से मल्टीप्लाई इसको करोगे तो ये हो जाएगा वन, और वन हो जाएगा तो फिर ये टू, टू एच हो जाएगा और ये टू इलेक्ट्रॉन हो जाएगा।
कॉपर का इन्होंने क्या बना दिया, कॉपर का बना दिया कैथोड। अब जब कैथोड इन्होंने बना दिया है तो यहाँ पर कॉपर पे क्या होगा, अपचयन होगा, यानी कि यहाँ क्यूप्रिक आयन जो होंगे वो ये दो इलेक्ट्रॉन जो ये निकालेगा ये ग्रहण करेंगे और ग्रहण करके कॉपर में बदल जाएंगे, ठीक है ना। तो ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके कॉपर में बदल जाएंगे। तो इस तरह से आपसे सेल अभिक्रिया भी दिखाई जा सकती है और साथ ही साथ उसका सेल जो है वो इस तरह से बनेगा, क्योंकि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड में प्लेटिनम को दिखाया जाता है, प्लेटिनम की उपस्थिति में आप अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप हाइड्रोजन मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को बता सकते हैं। आप ये कहेंगे कि इसको मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्यों कहते हैं, ये भी पूछा जाता है। तो देखिए, कोई भी अगर आप कोई भी अगर आप पैरामीटर को कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए आप कोई ना कोई चीज़ मानक निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो दूसरे सेल के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को यानी इलेक्ट्रोड विभव को ज्ञात करने के लिए हमने एक इलेक्ट्रोड विभव को मानक के रूप में ले लिया और वो इलेक्ट्रोड विभव हमारा मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है, ठीक है ना। तो आप इस तरह से यहाँ पर बात कर सकते हैं और इसके बारे में बाय बाय बता सकते हैं।